प्रेच दे बेल आइकन साथियों बहुत दोस्त सागत है आपका अपनी चैनल अनायस ऑनलाइन हमें इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे साथवे चरण बहाले को लेकर और जैसा कि आप लोग को पता है कि कल बहुत जादा बड़े-बड़े न्यूज चैनल पर भी जो है दिखा जा रहा था कि अगले 24 घंटे में जो है आपकी विग्यापन जो है जारी कर दिये जाएगा लेकिन यहां पर बीपेसी के दुवारा फिर से विमर्स करेगा यानि सिक्षा विभाग के साथ कि उम्र सीमा में कितना छूट दिया जागा सेक्षेनिक क्या रहेगा ठीक ह पैटरन सारी चीज का जो है आपर सिक्षा विभाग से एक बार जो है विमर्स करेगा उसके बाद ही जारी किया जागा यहां पर जो बीपेसी के अजध्धक चैंतुल परसाथ उनके दुवारा भी यहां पर एस्टेटमेंट यहां पर दिया गया है ठीक है और एक संभावि रिजल्ड कब होगा और निक्तिपत्र आपको कपसे मतलब मिलेगा साथ में इसमें बताया गया है कि नेगे Tibo BPS की नेगेटिव मार्किंग के पक्च में नहीं था सिक्षवी भाग यानि BPS के दुवारा जो नेगेटिव मार्किंग रखा गया है वह सिक्षा विभाग इसक पर जो है विमर्स भी जो है एक षबता का जो है लिया गए है टाइम कर्या यानि जो कल आने के सुचना थी आप जो है अगले एक सब्ता में आपको कभी भी जो है आपका जो है जो है फिग्दापन जो आ सकता है ठीक़े तरह से पूरे अप्डेट को दिख लेते हैं सिक्चक खंवर्थि जून के आवरिदन लेने के बाद फीक आपको जो है में लास्ट ही मारि मिलें जून पूरा जून जू है आपको एक मेहना की हत्य आपको समय में दिसंबर में दिया जागा नुक्ति पत्र यानि इस साल तक आप बोल सकते हैं कि नया साल तक आपको जो है नुक्ति पत्र जो है देने का टार्गेट यहां पर बनाया गया है ठीक है अगला देख लेजिए आपर 1.70 लाग सिक्छा नुक्ति की वेकंसी अगले सब्सक्राइब योक्ता उम्र वह प्यटर्ण पर सिक्छा विभाग से एक बार और विमर्स करेगी बीप्यसी ठीक है यानि इसके बारे में कट अप सक्चिनी के योक्ता ठीक है उम्र सिमा में कितना छूट ठीक है इसके बारे में जो है सिक्छा विभाग से एक बार फिर से विमर्स करेगी तो इस फूरे अपडेट को देख लेते हैं एक नजर में कक्षा 1 से 12 तक 1,70,000 सिक्षकों की भरती के लिए अगले सबता ही वेकंसी जारी हो सकेगी एसा इसलिए कि BPSC सिक्षक भरती के लिए अभियारतों के सक्षनिक के योगता, उम्र सीमा और परिक्षा पैटर्न पर सिक्षा विभाग से एक और विमर्स करेगी इसके बाद वेकंसी का परारो BPSC फिर सिक्षा विभाग को भेज़ेगा, इसके बाद विगवती जारी होगी कक्षा 1 से 5 सिक्षकों का प्रसन इंटर्मेडियेट, कक्षा 9 से 10 के असना तक और 11 से 12 का प्रसन जो है असना उतर का होगा तो यह प्रसन है दोस्तों कक्षा 1 से 5 के लिए जो है आपका इंटर्मेडियेट करेगा, 9 दस्वी के जो असना तक लेवल करेगा और 12 का जो रहेगा वो असना उतर का अस्तर का होगा आगे यहां पर देख लिए जिए लिखावा है तो यह है दोस्तों इसका प्रसन है एक से 5 के लिए किस अस्तर पर आपका प्रसन पुछा जाएगा और 12 के लिए ठीक है आगे लिखाए कि प्रात्मिक कक्षा सिक्षक पद पर आवेदन के लिए अभिहारतियों को टीटी या सिटेट पास होना अनिवायर होगा तो आपको टीटी पास होना जरूरी है आगे देख लेजे उच और उच माईधमिक अक्षा सिक्षक के लिए एस्टेटी उतिन होना जरूरी होगा उच और उच माईधमिक स्कुल में उन विषयों की ही वैकेंसी जारी होगी जिस विषय में 2019 के बाद एस्टेट हो चुकी है जुन में आवेदन लेने के बाद 15 अगस्त से 30 अगस्त के बीच पर इक्षा होगी रिजल्ट नॉमबर के आन तक जारी हो जाएगा दिसंबर के आन तक चैनित अभिहारतों को निक्तिपत्र मिल जाएगा अब यहां पर देख लिजे बीपीएसी की नेगेटिव मार्किंग के पक्च में नहीं था सिक्षा विभाग यहां बीपीएसी के दुआरा जो नेगेटिव मार्किंग का प्रावधान रखा गया है वो जो है सिक्षा विभाग इसके पक्च में नहीं था अर्थात अगर सिक्षा विभाग इहां इस पर विमर्ज भी चार रहा हो सकता है कि आपका नेगेटिव मार्किंग हट भी सकता है भगवान करे हट जाए तो आप लोग का जो है और भी ज़्यादा यहाँ पर एक खुसकबरी हो जाएगा देख लिजाएं BPSC की संजुक प्रारंबिक परिक्षा में जिस तरह नेगेटिव मार्किंग का पैटर्न है शिक्षक निक्ठी परिक्षा के लिए वैसा ही पैटर्न तै किया गया है सिक्षा विभाग नेगेटिव मार्किंग के पक्ष में नहीं था अब ही BPSC दो गहंटों में देड़ सो वस्तुनिस्ट पसने रखने के पक्च में है, जबकि सिक्छा विबाग 2 गंटों में 100 प्रसन ही रखने के पक्च में था, वैसे परिक्षा प्रेटर्ण तय करने का अंतिम अधिकार BPSC को ही है, ठीक है, आप देख लिए जहां पर, नियोजित सिक्षकों को परिक् सिक्षकों के अंदलन को देखते हुए सरकार नियोजी सिक्षकों के लिए परिक्षा में समाइन अभ्यारतियों की तुल्ला में उम्र के साथ अनुभव के आधार पर अंकों में छूट दे सकती है कक्षा 6-8 तक नहीं आगी वेकंसी जैसा कि आप लोग को पता है दोस्तों कक सिक्षा 6-8 शिक्षा विभाग ने 1745 पद रखा था जिलो से इन कक्षाओं के लिए 35,000 रिक्ती भेजी थी कक्षा 6-8 वेकंसी इसलिए नहीं आगी क्योंकि 2017 के बाद 1-5 तक कि कई सिक्षक असना तक और 6-8 के सिक्षक की योगता रखने वाले भी प्रोनोती नहीं पा सके ह इन पदों को प्रोनोती से भरा जाएगा यानि 6-8 में जो है प्रोनोती से भरा जाएगा जो पहले सिक्षा के उसको प्रोमोर्शन से भरा जाएगा अब यहां पर देख लिए आयोग भ्यकेंसी का प्रारूफ सिक्षा विभाग को भेजगा फिर विपक्ती जारी होगा कक् क्या कहा गया है तो देख लिजे 1.70 लाग सिक्षा को की भरती के लिए वेकंसी निकलने की परकिरिया चल रही है उम्र में छोट योगता आदी के मामले में सिक्षा विभाग से एक और विमर्स होना है इसके बाद तुरण भेकंसी जारी कर दी जाएगी अतुल परसाद BPSC धक्ष का ये कहना है अब दोस्तों देखने वाली बात है कि क्या सही में एक सब्ता के बाद आपका भेकंसी जारी हो जाएगी या और भी डिले लग सकती है ठीक है ये संभावित तीती जो है बताएगी है कि जून में आपका आवेदन लिया जागा और 15 से 30 अगस्त के भी जो है आपका परिक्षा होगा नॉंबर में रिजल्ट दिसंबर में नुक्ती पत्र ठीक है अब देख लिजे एक मेहने में क्या बीमस निकल का आती है क्या रिजल्ट निकल का आती है और क्या कुछ बदलाव होता है क्या नेगेटिव मार्किंग हड़ जागा ठीक है तो आए देखते हैं आगी ला